जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूं आप खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। आपके जीवन को और सुखी और मंगलमय बनाने की भावना के साथ आज मैं आपके सामने फिर से उपस्थित हूं एक साधारण और शक्तिशाली उपाय लेकर। दोस्तों, इस विधि द्वारा आप किसी भी व्यक्ति को सम्मोहित करके अपने वश में कर सकते हैं मात्र आठ घंटों में। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, बहुत ही तेज असर दिखाती है। यदि कोई महिला है जिसको आप पसंद करते हैं, या कोई लड़की जिसे आप अपना दिल दे बैठे हैं, या कोई अपना जो रूठ गया हो, तो इस विधि द्वारा आप उसे अपने जीवन में वापस ला सकते हैं, प्रेम रस घोल सकते हैं। तो चलिए आपको बताती हूँ कि वह कौन सा उपाय है। दोस्तों, मैं विधि बताने से पहले एक मुख्य बात आपको बता दूं कि जब भी आप इस विधि का प्रयोग कर रहे हों तो इस बात का खास तौर पर ध्यान रखें कि आपके आसपास कोई ना हो, आप उस समय बिल्कुल अकेले हों, क्योंकि अगर आप अकेले में इस विधि का प्रयोग करेंगे तभी इसका असर आपको पूरी तरह से मिलेगा। दोस्तों, तो तैयार हो जाइए जानने के लिए इस प्रचंड शक्तिशाली वशीकरण विधि को, जिसे आप किसी भी स्त्री, महिला या किसी भी लड़की को अपने वश में कर सकते हैं। अपने वशीभूत करने के लिए ये बहुत ही सरल उपाय है। आज जो विधि मैं आपको बताने जा रही हूं वह है आंखों से देखकर वशीकरण। सुनने में काफी अजीब सा और असंभव सा लग रहा होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल मुमकिन है। आंखों से देखकर वशीकरण करने की विधि अब मैं आपको बताने जा रही हूं। इसके लिए आपको शुक्रवार की रात्रि को किसी शांत जगह पर आसन लगाकर बैठ जाना है। फिर आपको दीपक जलाना है। इस तरह से आप मिट्टी का या स्टील का या किसी भी धातु का बना हुआ दीपक ले सकते हैं, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। अब आपको इस दीपक को जलाना है। दोस्तों, आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि आपको इसके लिए देसी गाय का घी इस्तेमाल करना है। आपको किसी देसी गाय का घी प्रयोग में ही लाना है। आपको दीपक जलाने के बाद एक मंत्र का जाप करना है। ये मंत्र है लेई वन्हे धुन जन्म दर्शन उष्ट कंठितम कुरु कुरु स्वाहा। मंत्र का जाप करते करते आपको दीपक की लौ को देखना है और उस व्यक्ति का चेहरा याद करना है जिसे आप वश में करना चाहते हैं। आपको इसकी लौ को तब तक देखते रहना है जब तक आपको उस लौ में उस व्यक्ति का चेहरा ना दिखने लग जाए। लौ में चेहरा दिखते ही आपको उस दीपक को एक ही फूंक में बुझा देना है।
अगली रात यानी शनिवार की रात्रि को भी आपको यह क्रिया दोहरानी है। जी हाँ, आपको लगातार दो रातों तक इस विधि को करना है और आपको अगले ही दिन यानी रविवार से ही इसका असर दिखना चालू हो जाएगा। तो यदि आप किसी महिला की तरफ आकर्षित हैं मगर इनकार के डर से आप अपने दिल की बात दिल में ही दबाए बैठे हैं, तो एक बार इस विधि का प्रयोग करके देखिए, वो महिला खुद ब खुद चलकर आपसे बात करेगी और अपने प्यार का इजहार करेगी। यदि कोई लड़की आपके प्यार को बार-बार ठुकरा रही है तो देखिएगा कैसे यह विधि आपके लिए उस लड़की के दिल के दरवाजों को खोल देगी। तो दोस्तों, मैं आशा करती हूँ कि आप इस विधि के सभी चरणों को ठीक से समझ गए होंगे। यदि विधि के किसी भी चरण को लेकर आपके मन में कोई डाउट है, कोई संशय है, तो जो स्क्रीन पर नंबर आपके फ्लैश हो रहे हैं आप उन पर बात कर सकते हैं। तब तक के लिए आप सभी से मैं इजाजत चाहती हूँ। मुझे दीजिए इजाजत। जय माता दी।